चलो बच्चों अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, क्या कह रहे हैं, divide the given polynomial by the monomial. Monomial मतलब एक है सबके बेस में, एक ही टर्म है, तो ये देखो सारे के सारे मोनोमियल्स हैं। ठीक है, चलो फर्स्ट वाला सॉल्व करते हैं। Here you have five x square minus six x divided by three x. ठीक है बच्चों, क्या कर सकते हैं यहाँ पर देखो एक्स का स्क्वायर है, मतलब मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, एक्स इंटू एक्स, है ना, minus six x divided by three x, ये यही तो है। तो बच्चों मैं ऐसा करूँ, ये देखो एक्स दोनों तरफ मुझे कॉमन नज़र आ रहा है, मैं बाहर ले लूँ तो ये कितना बच गया, फाइव एक्स। एक्स मैंने हटाया यहाँ से तो ये फाइव एक्स ही तो बचा। ठीक, यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस सिक्स, क्योंकि मैंने एक्स बाहर ले लिया, ये हो जाएगा थ्री एक्स। एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा तो आपके पास क्या बचेगा, five x minus six divided by three. ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ तुम इसके सेकेंड पार्ट पर। यहाँ पर है आपके पास three y to the power eight minus four y to the power six plus five y to the power four divided by y to the power four. ठीक है बच्चों, मुझे क्या नज़र आता है कि न्यूमरेटर में देखो सबके पास minimum y to the power four तो सब में ही है, है कि नहीं। मतलब मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, y to the power four into y to the power बताओ फोर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि फोर प्लस फोर एट होता है। मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है बच्चों, इसको ऐसे मत सोच लेना कि दोनों मल्टीप्लिकेशन में तो फोर फोर ज़ार सिक्सटीन हो जाएगा, नहीं। मल्टीप्लिकेशन में जब सेम बेस के साथ होता है तो क्या करते हैं, पार्ट्स को ऐड करते हैं ना, पता है ना। ठीक, तो मैं इसको ऐसे करके लिख दूँ, आगे आ जाओ, इसको मैं लिख सकती हूँ four y to the power four into y to the power two, four plus two six होता है। आगे बढ़ो, इसको मैं, ये तो यही है, ठीक है, y to the power four, क्या कर सकते हैं, y to the power four common ले सकते हैं सब में से, क्या बचेगा, three y to the power four, क्योंकि y to the power तो फोर मैंने कॉमन ही ले लिया। यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा फोर वाई स्क्वायर, ये तो कॉमन है, यहाँ क्या बचेगा plus five divided by y to the power four. ठीक है, क्या करोगे, दोनों को कैंसिल आउट करो तो तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा, three y to the power four minus four y square plus five, this will be your answer. ठीक है, अब आ जाओ इसके थर्ड पार्ट पर। Here you have eight x cube y square z square plus x square y cube z square plus x square y square z cube divided by four x square y square z square. ठीक है, क्या नज़र आ रहा है हमें? X square y square z square सब में मुझे नज़र आ रहा है, है ना। पहले तो फोर टू ज़ार एट कर दो, इसको करो, ठीक, इसका चैप्टर क्लोज हो गया, टू लिख दो, ठीक। अब बच्चों मैं सब में से अगर x square y square z square common लेती हूँ, यहाँ क्या बचेगा बच्चों? खाली एक एक्स, क्योंकि एक्स का क्यूब था, एक्स स्क्वायर लिया तो बस एक एक्स बचा। यहाँ पर बचेगा खाली एक वाई, क्योंकि वाई का क्यूब है, वाई स्क्वायर बाहर ले लिया था। यहाँ पे क्या बचेगा? सिर्फ जेड, ठीक, divided by x square y square z square. ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो answer will be two x plus y plus z, this will be your answer, ठीक है। अब आ जाओ तुम इसके फोर्थ पार्ट पे। Here we have x cube plus 2x square plus 3x divided by 2x. तो मैं x कॉमन ले सकती हूँ इसमें, है ना। यहाँ क्या बचेगा? एक्स स्क्वायर, यहाँ क्या बचेगा? टू एक्स, यहाँ क्या बचेगा? सिर्फ थ्री, क्योंकि मैंने x बाहर ले लिया। X से x कैंसिल आउट हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। अब आ जाओ इसके लास्ट पार्ट पे, ठीक है। <clears throat> देखो बच्चों, यहाँ पर लास्ट पार्ट में you have <clears throat> p to the power three एक q to the power six minus p to the power six q to the power three. तो मैं एक पी क्यूब और क्यू क्यूब बाहर ले लूँ कॉमन, यहाँ क्या बचेगा? क्यू टू द पावर, देखो सिक्स में से थ्री बाहर ले लिया है ना, तो पावर्स को ऐड ही तो करते हैं हम, थ्री बाहर ले लिया, यहाँ क्या बचेगा? सिर्फ थ्री, ठीक है। इधर आ जाओ, क्योंकि q to the power three मैंने बाहर ले लिया तो यहाँ क्या बचेगा? सिक्स है पावर, थ्री बाहर ले लिया, अंदर क्या बचेगा? थ्री। ये क्या हो जाएगा बच्चों, इससे वो मत करना कि ये थ्री थ्री ज़ नाइन होगा। क्या करते हैं, पावर्स को सेम बेस होती है, मल्टीप्लिकेशन में पावर्स हमेशा ऐड होती हैं, थ्री प्लस थ्री सिक्स, ठीक है।
तो आपका आंसर हो जाएगा q cube minus p cube. This will be your answer. ठीक है, thank you for watching BRAINO Solutions.